वर्ष 2019 से CBSE ने क्लास टेंथ के मैथमेटिक्स को दो भागों में डिवाइड कर दिया है। एक है Standard mathematics तो दूसरा है Basic Mathematics. CBSE के नियमानुसार जिनका क्लास टेन में Standard maths है, केवल वही क्लास 11th में मैथमेटिक्स की पढ़ाई कर सकते हैं। Basic Maths वालों को 11th में केवल Applied maths मिल सकता है। वो इंजीनियरिंग स्ट्रीम के लिए PCM यानी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स की पढ़ाई नहीं कर सकते। तब सवाल उठता है कि अगर किसी के पास क्लास टेंथ में Basic Maths है तो उसे 2025 में 11th में मैथमेटिक्स कैसे मिलेगा। आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि अगर video को देखने के बाद भी आपके मन में कोई सवाल रह जाए तो आप बेहिचक हो Exams Hub के Telegram channel या Instagram पर हमें मैसेज कर सकते हैं। लिंक video के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। दरअसल बोर्ड ने 2019 से ही क्लास टेंथ के Maths को दो भागों में बांट रखा है, परंतु कोविड पैंडेमिक के कारण कभी इसके नियम को कठोरता से लागू नहीं किया गया। It means इतने सालों से Basic Maths वालों को भी 11th में मैथमेटिक्स मिल जा रहा था, बट ये डिसीजन स्कूल्स ले रहे थे। CBSE ने स्कूलों को एम्पावर कर दिया था कि आप डिसाइड करो कि Basic Maths वाले किन छात्रों को क्लास 11th में मैथमेटिक्स मिलेगा। CBSE का रूल ये कहता है कि अगर टेंथ में Basic Maths का कोई छात्र 11th में मैथमेटिक्स लेना चाहता है तो उसे बेसिक से स्टैंडर्ड में स्विच करना होगा। पर सवाल उठता है कि Standard mathematics में स्विच करें तो करें कैसे? It should be noted here कि बेसिक से Standard mathematics में स्विच करने के लिए आपको compartment एग्जाम देना होगा, जो कि बोर्ड एग्जाम के रिजल्ट आने के कुछ ही वीक्स बाद होता है। इसे आप सरल भाषा में ऐसे समझो, सपोज that एक स्टूडेंट है 2024-25 session में क्लास टेंथ में वो Basic Mathematics की पढ़ाई कर रहा है। अगले साल क्लास 11th में अगर उसे मैथमेटिक्स लेना है तो 2025 के बोर्ड एग्जाम में उसे Basic Maths में ही एग्जाम देना होगा, लेकिन रिजल्ट आने के बाद उसे Standard mathematics में compartment एग्जाम देना होगा, जिसे अब supplementary exam के नाम से जाना जाता है। अगर Standard mathematics में वो पास हो जाता है तो वह 11th में मैथमेटिक्स पढ़ने के लिए एलिजिबल हो जाता है। जब आप Standard mathematics में compartment एग्जाम देंगे तो उसके बाद आपको एक फ्रेश मार्कशीट मिलेगी, जिसमें Basic Mathematics के बदले Standard mathematics का मार्क्स मेंशन होगा। 2024 तक बिना compartment एग्जाम दिए ही Basic Maths वालों को 11th में PCM मिल जा रहा था, पर बोर्ड ने स्पष्ट कर दिया है कि 2025 से किसी को इस नियम में रिलैक्सेशन नहीं मिलने वाली। इसका मतलब है कि Basic Maths वालों को अगले साल से पहले बोर्ड एग्जाम में Basic Mathematics में पास करना होगा और उसके बाद compartment एग्जाम में Standard mathematics में पास करना होगा, तभी उनको क्लास 11th में PCM मिलेगा। अगर कोई स्टूडेंट Basic Maths में ही फेल हो जाता है बोर्ड एग्जाम में तो वो compartment में Standard mathematics में एग्जाम नहीं दे सकता।
11th में Maths की पढ़ाई नहीं कर सकता। इन शॉर्ट, बेसिक से Standard mathematics में स्विच करने के लिए आपको 2025 में Standard mathematics में compartment एग्जाम देना होगा। अगर इस टॉपिक पर आपके मन में कोई और भी सवाल हो तो आप बेहिचक हो Exams Hub के Telegram channel या Instagram पर हमें मैसेज कर सकते हैं। लिंक video के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है।